Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS and the students who are preparing for UPSC exam. CSAT के एग्जाम के लिए I hope सभी ने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी होगी। और जो SUPER 5 Series है ये स्पेशली हमने सभी स्टूडेंट्स के लिए स्टार्ट की है कि जो सिलेबस भी कंप्लीट कर चुके हैं उनके लिए भी ये हेल्पफुल है, जिनका सिलेबस कंप्लीट नहीं है उनको कैसे सिलेबस प्रिपेयर करना उनके लिए भी हेल्पफुल है। ओके, तो अब देखिए लास्ट क्लास के अंदर टाइम एंड वर्क हमने डिस्कस किया था। टाइम एंड वर्क के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा जो आप लोगों का डाउट सेशन था सिलोजियम में कुछ स्टूडेंट्स को डाउट्स थे वो भी हमने डिस्कस किए। तो बेटा ऐसा नहीं है कि अगर आपके डाउट्स है तो वो नहीं क्लियर होंगे, आपके डाउट्स भी हम क्लियर करेंगे। इवन जो भी स्टूडेंट किसी भी माइक्रोवर्स के अंदर रजिस्टर है सभी के डाउट्स हम क्लियर करते हैं। ओके, तो ऐसा नहीं है कि हाँ जी एक माइक्रोवर्स ले लिया अब क्या करें, क्योंकि क्वेश्चन तो आप वेबसाइट अगर हम, अ, ब्राउज करते हैं गूगल में तो बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएँगे, बट साथ में ही आपको एक ऐसा मेंटर जो आपको डाउट्स भी क्लियर करें तो वो वहाँ पे प्र-, अ, आपका नहीं पॉसिबल हो पाता है। बट अभी abhimanu के अंदर, यस abhimanu के अंदर अगर जो भी स्टूडेंट हमारे साथ में जुड़ते हैं तो उन सभी को हम क्वेश्चंस के साथ साथ में, लेक्चर्स के साथ साथ में उनका डाउट सेशन साथ में जरूर लेते हैं। चाहे वो हमारे साथ में कंप्लीट कोर्स पे जुड़े हुए हैं, चाहे वो हमारे पास में क्रैश कोर्स के साथ में जुड़े हुए हैं, या फिर उन्होंने एक सिंगल टॉपिक का माइक्रोवर्स लिया हुआ है। ओके, सो हर तरह से हम आप लोगों को गाइड कर रहे हैं। अब आज हम डिस्कस कर रहे हैं बेटा time and distance. Time and distance important है, हर बार आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलता है। नाउ द थिंग इज कि हाँ जो एग्जाम में क्वेश्चन है वो आपको कैसे मिल रहा है, इट डिपेंड्स कि जो क्वेश्चन है वो आपको स्पीड टाइम डिस्टेंस के अंदर फॉर्म में डायरेक्ट मिल जाए। ओके, ऐसा भी हो सकता है ट्रेन से रिलेटेड आपको क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाए। And there is also possibility कि जो आपका स्पीड डिस्टेंस का कंसेप्ट है, सेम कंसेप्ट के अंदर आपको रेसेस पे बेस्ड क्वेश्चन मिल जाए। ओके, रेसेस एंड गेम्स पे भी क्वेश्चन आ सकता है। Same way boat and train. तो जो स्पीड टाइम डिस्टेंस है बेटा ये आपका एक तरह से इन चार पार्ट्स के अंदर है, इनमें से किसी भी पर्टिकुलर पार्ट पे आपका क्वेश्चन आ सकता है। अगर आपके बेसिक्स क्लियर हैं, in that case it doesn't matter, कहीं मर्जी से क्वेश्चन आए, वी विल डू इट, है ना। And the second point is what कि क्वेश्चन आपको डायरेक्ट भी मिल सकता है और क्वेश्चन आपको डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में मिल सकता है या फिर जो क्वेश्चन है वो मल्टीपल स्टेटमेंट की फॉर्म में आपको मिल सकता है। It depends. सो आपने अपना टॉपिक इस तरह से प्रिपेयर करना है कि चाहे कैसे मर्जी आ जाए क्वेश्चन हम कर लें। ओके, तो अभी कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों को डिस्कस करूंगी कि हाँ इस तरह के क्वेश्चंस हमें मिल सकते हैं। तो पहले देखिए, यस, जो फर्स्ट क्वेश्चन है that is based on data sufficiency, directly data sufficiency पे बेस्ड क्वेश्चन है। क्या है यहाँ पे question? Two car passes each other in opposite direction. Opposite direction means one is coming from here, one is opposite direction. Okay, how long would they take be uh, 500 kilometer apart? अगर वो एक दूसरे से 500 किलोमीटर की दूरी पे हैं, जो टोटल डिस्टेंस इज 500 किलोमीटर, देन कितना टाइम लगेगा उनको? अब यहाँ पे देखो अपोजिट डायरेक्शन है, अपोजिट डायरेक्शन है, दैट मींस कि the distance will be cover with relative speed. Relative speed इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मुझे किसकी जरूरत है? रिलेटिव स्पीड। ओके, और डिस्टेंस मेरे पास ऑलरेडी है। I know that time is equal to distance divided by the relative speed. अब यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन है, दैट मीन्स कि मुझे क्या चाहिए? सम ऑफ स्पीड्स। अगर मुझे सम ऑफ स्पीड्स मिल जाए तो मेरा आंसर निकल जाएगा। अब यहाँ पे कह रहा है कि आपके पास में दो स्टेटमेंट गिवन है, the sum of speed is 150, sorry 135 kilometre, second is the difference of their speed is 25 kilometre. Okay, अब हमें क्या चाहिए? सम ऑफ स्पीड चाहिए। That means what? First statement is sufficient to give the answer. First statement से हम आंसर कर सकते हैं। अच्छा जी, दूसरा देखो क्या कह रहा है, डिफरेंस ऑफ स्पीड। अगर मेरे पास डिफरेंस ऑफ स्पीड है, ठीक है, तो क्या मैं आंसर कर सकती हूँ? नहीं। हाँ, अगर यहाँ पे अपने पास में होता सेम डायरेक्शन, है ना, सेम डायरेक्शन, तो उस केस में क्या होता आपको इसकी रिक्वायरमेंट थी, अपोजिट के अंदर इसकी रिक्वायरमेंट है। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स ही हैं बस। अगर ये वाला पॉइंट क्लियर है, हो गया आंसर। मींस की statement 1 is sufficient to give the answer, statement 1 is sufficient to give the answer, option A will be the correct answer. There is no need to calculate, कुछ कैलकुलेट नहीं करना आपको, बस ये पॉइंट क्लियर होना चाहिए कि जैसे अब यहीं पे था अपोजिट के लिए मुझे क्या चाहिए, सेम के लिए मुझे क्या चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? A man complete the journey in 10 hours. He travels first half of the journey at the rate of 21 kilometer per hour and second half at the rate of 24 kilometer per hour. Then find the journey in kilometer. Journey आपको find out करना। अब तो कितना सिंपल क्वेश्चन है। टोटल उसको टाइम कितना लग रहा है? 10 आवर्स लग रहा है।
अब फर्स्ट जर्नी वो कैसे कंप्लीट कर रहा है? 21 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कर रहा है, और सेकंड को किससे कर रहा है? 24 किलोमीटर के पर। दैट मीन्स जब फर्स्ट हाफ और सेकंड की बात कर रहा है, दैट मीन्स कि बेटा इक्वल डिस्टेंस उसने कवर किया है, इक्वल डिस्टेंस कवर किया है, ठीक है। अब उस केस के अंदर हम क्या लेंगे? यस, एवरेज स्पीड कंसीडर करेंगे। जो ये वाला डिस्टेंस है ये 21 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उसने डिस्कस, ठीक है। ये वाला जो इधर से इधर का है ये 24 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उसने कंसीडर किया है, ठीक है। तो उस केस के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे आपके पास एक सेकेंड, यस, सेम डिस्टेंस है, सेम डिस्टेंस है, और जब सेम डिस्टेंस होता है तो एवरेज स्पीड कितनी होती है आपके पास में? एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड क्या हो गया आपके पास? 2 into speed 1 into speed 2 divided by speed 1 into plus speed 2। तो कितना हो जाएगा आपके पास में? This will be 2 into speed 1 is 21, speed 2 is equal to 24 and the sum of the speed will be 45। Okay, और साथ में उसने क्या कहा है? हाँ जी, टाइम भी गिवन है। जब टाइम गिवन है तो डिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करेंगे? इनटू टाइम, इनटू टाइम। तो पहले इसको देख लो, अगर टाइम यहाँ पे आपके पास में स्पीड होगी बेटा, डिस्टेंस क्या हो गया? इकट्ठा ही सॉल्व कर लो, कोई जरूरत नहीं है बार बार आपको सॉल्व करने की। इंटू 10, ओके, सो 5 से करेंगे तो आठ ये हो गया आपके पास में 14 इंटू 16 क्या बन जाएगा? This is 220। Answer will be 224। 224 will be the correct answer. अब देखो यहीं पे एक और आपको कंसेप्ट साथ में बताती हूँ मैं। क्या होता है, कई बार ना इस तरह से भी आ जाता है, एक पर्सन घर से ऑफिस गया और ऑफिस से वापस घर आया। In that case again the distance will be same, distance will be same और दोनों साइड में उनके डिफरेंट डिफरेंट स्पीड है। इन दैट केस क्या होता है, फॉर्मूला में थोड़ा सा चेंज आ जाता है कि यहाँ पे बेटा 2 नहीं आता डिस्टेंस के अंदर। जब आप डिस्टेंस फाइंड आउट कर रहे होते ना तो यहाँ पे 2 नहीं आता। उसका कारण क्या होता है कि यहाँ पे हमें ये जो डिस्टेंस है वो आने जाने का टोटल नहीं पूछ रखा, वो सिंपल ये पूछता है कि हाउस से ऑफिस तक का डिस्टेंस कितना है। तो इन दैट केस ये जो 2 है ये एलिमिनेट हो जाता है। तो ध्यान रखना, अगर उस टाइप में क्वेश्चन आ जाएगा तो 2 नहीं आएगा। ओके, 2 से मल्टीप्लाई नहीं करना है। नेक्स्ट देखिए, yes, next question, the speed of a car increased by 2 kilometers after every 1 hour. If the distance traveling in the first hour is 35 kilometer, then what is the total distance travel in 12 hours? 12 घंटे में कितना डिस्टेंस कवर होगा? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। देखो बेटा, पहले घंटे में क्या कह रहे हैं, कि 35 किलोमीटर जा रहा है। हर बार स्पीड कितनी हो रही है, टू टू किलोमीटर इंक्रीज हो रही है। दैट मीन्स 35, 37, 39, 41, इस तरह से अगर हम 12 तक पहुंचे तो ट्वेल्थ आवर के अंदर कितनी हो जाएगी आपके पास में? यस, हाँ जी बताओ। तो ये हो जाएगा आपके पास में बेटा 47, नहीं ये हो जाएगा 43, 40, 57 बन जाएगा। क्लियर? यस, 12 घंटे के बाद की कह रहा है ना वो, तो बीच में तो 11 ही लोगे ना, तो 11 2 से 22, देखो 57 बन जाएगा लास्ट में बस। तो ये यहाँ पे हमारे पास में क्या जा रहा है, एक तरह से एपी हो गई है। This is an AP whose first term is 35, last term is 57, total number of terms are 12. Okay, तो सम करेंगे तो सम कितना हो जाएगा आपका, टोटल डिस्टेंस के लिए सम करोगे, सम क्या होता है आपके पास में, n by 2 into first plus last term, n is equal to 12, 552 हो जाएगा बेटा। Yes, this will be 552. तो आंसर will be 552. Okay, कोई डाउट? क्लियर है? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है आपके पास question. Robert is Robert is travelling on the cycle and her sorry has calculated to reach at the point 2 PM. Cycle से जा रहा है, उसको 2 बजे पहुंचना है। ही travel at 10 kilometre per hour. देखो 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जब वो जा रहा है, ही रीच एट 12 नून, 12 नून। ओके, अब क्या कह रहा है, and if he travel at 15 kilometre per hour, 15 kilometre per hour की स्पीड से अगर वो सेम डिस्टेंस को कवर करता है तो वो क्या कह रहा है, just a minute, Robert is traveling on the cycle and has calculated to reach the point at A at 2 PM. If he travel at, बेटे यहाँ पे ऐसे है, ये, ये कोमा आ गया, ठीक है, तो ये यहाँ पे आएगा कि अगर वो 10 की स्पीड से जाता है, in that case he will reach at 2 PM. And when he increases his spe-, speed and make it 15 kilometer per hour, in that case this is, yes, this is what? This is 12 noon. 12 noon पे पहुंच रहा हूँ।
Now the question is what, at what speed must he travel to reach at 1 PM? एक बजे अगर उसको पहुंचना है तो उसकी स्पीड कितनी होनी चाहिए, स्पीड कितनी होनी चाहिए? तो पहले देखो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमें मिल क्या रहा है, we have two speeds, two speeds, same distance, and यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास में क्या आ रहा है, difference of time, difference of time भी हमारे पास गिवन है। तो उस केस के अंदर मैंने आप लोगों को फॉर्मूला बताया था क्या, यस, यहाँ पे आपके पास में अगर डिस्टेंस आपको फाइंड आउट कर रहा है तो डिस्टेंस क्या होगा, speed 1 into speed 2 divided by difference of the speed into difference of time. So here the difference of time is equal to 2. So 60 kilometer का डिस्टेंस है यहाँ पे, 60 किलोमीटर का डिस्टेंस। डन। अब यहाँ पे देखो अगर वो 10 किलोमीटर की स्पीड से जाता है तो उसको कितना टाइम लग रहा है, 6 आवर्स लग रहे हैं। अगर वो 15 किलोमीटर की स्पीड से जाता है तो उसको 4 आवर्स लग रहे हैं। और हमें क्या चाहिए, कह रहा है at what speed must he travel to reach at 1 PM. 1 PM, 1 PM that means कि उसको कितना टाइम लगना चाहिए बेटा, इसका 5 आवर लगना चाहिए। सो 5 आवर में उसको कंप्लीट करना है। Distance is 50 kilometre, time is equal to 5 hour, तो स्पीड कितनी जाएगी, 60 by 5, 12 kilometre per hour. So answer will be 12 kilometre per hour. हाँ जी बताइए, कोई डाउट? अच्छा क्वेश्चन था, गुड। ये जो डिस्टेंस है ये मैं एक बार फॉर्मूला लिख देती हूँ आप लोगों के लिए। डिस्टेंस का क्या होता है आपके पास में, speed 1 into speed 2 divided by difference of the speed into difference of time. Clear? Directly लगा सकते हो। ये कब है, जब लेट अर्ली का कंसेप्ट यूज होता है या आपके पास में टाइम डिफरेंस गिवन होता है। ओके, हाँ जी, नेक्स्ट है डाटा सफिशिएंसी का क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन यहाँ पे आपके पास? The town A B C are on a straight line. Town C is in between A and B. Then the distance between A and B is 100. How far is A and C? देखो सिंपल सा, the town A B C are on a straight line, straight line पे है। Town C is in between A and B, C बीच में है, ठीक है, A और B के। The distance between A and B is 100. A and B is 100. जो टोटल डिस्टेंस है ये, ये कितना है हमारे पास में, 100 है। How far is A from C? A C से कितनी दूरी पे है? This is the question.
अब यहाँ पे देखा जाए तो डिस्टेंस का क्वेश्चन नहीं है ये, एक तरह से डिस्टेंस का तो है कंसेप्ट, बट मेनली ये एक लॉजिकल क्वेश्चन आपको मिला हुआ है, लॉजिकल क्वेश्चन है। क्या कह रहा है देखो, the distance from A to B is 25%, 25% more than C B. Yes, C B से 25% मोर है। 25% अगर हम यहाँ से कंसीडर करें तो यहाँ पे क्या बन गया आपके पास में वैल्यू 25%, दैट मीन्स कि 1 by 4, 1 by 4, that means कि ये क्या कह रहा है, the distance from A to B, A to B is 25% more than the distance of C B, C B, C B से, तो सी बी अगर यहाँ पे अपने पास में 4 है तो ये टोटल पूरा कितना हो गया बेटा, 5 हो गया। Okay, that means we can find out the value, हमारे पास में आंसर आ जाएगा, पहले वाले से आंसर बन जाएगा क्या कि अगर ये पूरा ये, ये हो गया 80 और ये हो गया हमारे पास में 20, सिंपल सी बात है। क्लियर। अब दूसरे वाले का अगर हम देखते हैं, एक तो ये हो गया कि सिंपल इतना करने से आपने ये आंसर नहीं करना है, हमेशा ध्यान रखो। अगर फर्स्ट से आंसर आ रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हाँ जी कंप्लीट हो गया हमारा क्वेश्चन, हमने सेकंड को भी चेक करना है। ऐसे ये तो समझ आ गया ना क्या किया है यहाँ पे मैंने, देखो बेटा रेशियो आ गया आपके पास में, यहाँ से एक तरह से अपने पास में रेशियो आ गई, रेशियो आ गई क्या कि ए बी टू बी सी की अगर मैं देखूँ रेशियो तो मेरे पास में क्या आएगी, this is 5, this is 4। Clear. That means कि अगर हम ए बी देखें तो A B is equal to 1, total अगर है तो टोटल सारा का सारा कितना बन रहा है अपने पास में 100। ये जो है ना A B, A B is 100, तो इन दोनों का अगर मैं देखूँ तो कितना हो गया 80 एंड 20। ओके क्लियर। हाँ जी, नेक्स्ट देखो क्या था, distance from A to C, A to C, the distance from A to C is dash of distance C B. ये बेटा यहाँ पे आपके पास में कितना आएगा, ये आपके पास में यहाँ पे कुछ आएगा वैल्यू, एक सेकेंड मैं चेक करके बताती हूँ। यहाँ पे अपने पास था distance from A to C is dash of distance C B, 1/4 आएगा यहाँ पे, इसको 1/4 कर लो। Okay, A to C, C है ना ये, हाँ जी, ए टू सी 1/4 कर लो इसको। क्लियर। अब देखो, अब एक बार दोबारा से देखो क्वेश्चन को, फर्स्ट की फॉर्म से आंसर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। दूसरा क्या है, वन फोर्थ ऑफ दिस, इससे भी आंसर बन रहा है, दोनों से बन रहा है। जब अगर आपके पास इस तरह की सिचुएशन आती है कि आंसर दोनों स्टेटमेंट से बन रहा है, इन दैट केस क्या करोगे? First is sufficient to give the answer, second is sufficient to give the answer, no, you will say either first और second alone is sufficient to give the answer. Okay, तो ऐसे केसेस में जिसमें पहले से भी आंसर बन रहा है, सेकंड से भी बन रहा है, in that case you will say either और। डन। तो इस तरह से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। अब बात आती है कि हाँ जी, प्रैक्टिस के लिए मुझे क्वेश्चंस अगर चाहिए तो मैं कैसे करूँ, और इसका जो कंसेप्ट है स्पीड Time & Distance का बेसिक जो कंसेप्ट है अगर वो क्लियर है तो कोई भी टाइप आ जाए चारों में से सभी आप कर लोगे। तो उसके लिए अभिपीडिया आप लोगों के लिए माइक्रो वर्सेस प्रोवाइड कर रहा है। Yes, Abhipedia, Abhipedia is our online portal. Okay, Abhimanu's online portal is Abhipedia, and here you can see, yes, this is the topic time distance, Time & Distance. जब आप इस पर्टिकुलर टॉपिक पे जाते हो तो आपको मिलेंगे video lectures, web note and practice question. Now again it's up to you, अगर आपको वीडियो लेक्चर्स की रिक्वायरमेंट है you can take the video lectures to clear your all the concepts from basic to high level. Okay, अगर आपको वेब नोट्स की रिक्वायरमेंट है you can take the web notes. अगर आप कहते हैं कि नहीं मुझे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन चाहिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो 400 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए, and these are only of 102। Okay, आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो, जो आपको नहीं चाहिए उसको रिमूव कर दो लाइक दिस। अगर आप कहते हो कि नहीं मुझे तो वीडियो लेक्चर्स की रिक्वायरमेंट है, वीडियो लेक्चर्स रख लो, जो नहीं चाहिए उसको रिमूव कर दो। Okay, so you have to pay only for what you require. So students, it was all for today. We will do the next topic, train, in the next class. So best of luck, बने रहिए abhimanu IAS के साथ में।